हेलो गाइस, मैं हूँ सीमा और स्वागत है आपका आपकी अपनी Daawat में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ फिर से एक cookies या बिस्किट्स की recipe. बहुत ही आसान सी ये recipe है और आज हम बनाएंगे मॅंगो cookies, क्योंकि आम का सीज़न अभी शुरू हो चुका है और जिन्हें जिन्हें आम पसंद है वो इस cookies को ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और सेम जैसे मॅंगो आप खा रहे हैं वैसा ही आपको लगेगा और दिखने में भी कितनी खूबसूरत है, जैसे मॅंगो की स्लाइस हमने यहाँ पर कट करके रखी है। तो देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया से cookies यहाँ पर हमारे तैयार हो जाते हैं। तो चलिए recipe फटाफट से शुरू करते हैं। और हाँ, वीडियो को पूरा एंड तक देखिए और हमेशा की तरह वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज़ इसे like, comment, share and Daawat channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो ये cookies बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक बोल ले लिया है। सबसे पहले इसमें हम लोग डाल देंगे आधा कप चीनी या पाउडर शुगर। पिसी हुई चीनी हमने यहाँ पर ली है, तो इसे हमें लेना है आधा कप। और आधा कप ही हम लोग यहाँ पर लेंगे वेजिटेबल ऑयल या रिफाइंड ऑयल, जो कि हम किचन में खाना बनाने के लिए यूज़ करते हैं। अगर आप चाहे तो यहाँ पर घी ले सकते हैं, बटर ले सकते हैं, और ये दोनों भी नहीं है तो वनस्पति पति घी या डालडा भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने चुटकी भर नमक भी इसमें डाल दिया है, क्योंकि किसी भी मीठी चीज़ में थोड़ा सा हल्का सा नमक बहुत ही ज़्यादा टेस्ट इसमें ऐड करता है। तो चलिए चीनी, नमक और जो हमने यहाँ पर तेल लिया है इसे अच्छी तरह से हमें मिला लेना है इस तरह से। बस एक से दो मिनट के लिए हमने इसे मिक्स कर लिया है इस तरह से। इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी फ्लेवर के लिए मॅंगो पल्प। ये मॅंगो पल्प मैंने एक आम से बनाया है, इसमें बिल्कुल भी पानी आपको नहीं डालना है, क्योंकि हम यहाँ पर mango cookies बनाने जा रहे हैं, इसीलिए हमने यहाँ पर आम का पल्प इसमें यूज़ किया है। और यहाँ पर हम लोग दो चुटकी बस फूड कलर भी ऐड करेंगे, जो कि मैंने जो लेमन येलो कलर आता है वो यहाँ पर यूज़ किया है। इससे हमारी cookies को बहुत ही प्यारा कलर मिलता है, जैसे कि सेम आम की तरह। तो चलिए इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से हमें मिलाना है इस तरह से। और इसके बाद मैं यहाँ पर डाल देती हूँ एक कप मैदा। अगर आप यहाँ पर मैदा यूज़ नहीं करना चाहते तो आप यहाँ पर गेहूं का आटा इस्तेमाल कर सकते हैं। एक कप मैदा डालने के बाद मैं यहाँ पर एक छोटी चम्मच सूजी डाल देती हूँ। सूजी अगर आपके पास मोटी वाली सूजी है तो दो मिनट के लिए उसे मिक्सी में ग्राइंड कर सकते हैं। तो दो छोटी चम्मच मैंने यहाँ पर बारीक वाली सूजी भी इसमें ऐड की है। और हमें यहाँ पर थोड़ा सा आटा या मैदा लगेगा तो हम बाद में इसमें ऐड करेंगे। सबसे पहले इसे अच्छी तरह से मिला लेते हैं। और इन सारी चीज़ों के मेजरमेंट्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं। तो जैसे कि मैंने बताया कि हमें ज़रूरत लगेगी तो हम यहाँ पर थोड़ा सा मैदा इसमें ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पर चार चम्मच मैदा ऐड किया है। जो चम्मच हम खाना खाने के लिए स्टील का छोटा वाला चम्मच खाना खाने के लिए यूज़ करते हैं, उसी चम्मच से मैंने यहाँ पर चार चम्मच मैदा ऐड किया है।
और चलिए अब इसका एक हम डो तैयार कर लेते हैं। और हाँ, ध्यान इस बात का रखना है, आपको इसमें किसी भी तरह का पानी या दूध ऐड नहीं करना है। हमें इसका आटा सिर्फ इसी से ही, तेल से ही हमें इसका आटा तैयार करना है। तो बस पानी बिल्कुल भी इसमें ऐड नहीं किया है। इस तरह का टेक्सचर हमारे आटे का होना चाहिए। और मॅंगो पल्प भी आपको सिर्फ दो या तीन छोटे चम्मच ही इसमें ऐड करना है। तो cookies का डो यहाँ पर बनकर बिल्कुल तैयार है और हमने यहाँ पर ले ली है एक प्लेट। तो सबसे पहले थोड़ी सी लोई लेकर हम इसकी cookies तैयार कर लेंगे। तो आपको पहले तो इसका गोल शेप रखना है, बाद में ऊपर से आपको इस तरह से इसे पिंच करना है, देख सकते हैं यहाँ पर। और बस आपको जैसे आम दिखता है कट करने के बाद, उसी की तरह इसे शेप देना है। बहुत ही आसान है, आपको इस वीडियो में देखकर ही पता चल रहा होगा। और अगर आपके पास इस शेप का कुकी कटर है तो उससे तो बहुत ही आसानी से ये cookies आराम से बन जाती है और हाथ से भी बनाना इसे बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। और इस तरह का शेप तैयार होने के बाद आपको सिर्फ इस तरह से एक चाकू लेकर उसे ऊपर से कट्स लगाने हैं। चाहे तो आप बाद में इसका शेप और भी थोड़ा सा फिक्स कर सकते हैं। और इसे हाथ से नहीं बल्कि इस तरह से चाकू से ही उठाइए, क्योंकि हमारा cookies का डो थोड़ा सा सॉफ्ट होता है ना, तो इसीलिए ये cookies टूटने का डर रहता है। तो ये चाकू से बहुत ही आराम से निकल जाती है और बनकर तैयार भी हो जाती है। तो चलिए यहाँ पर एक और cookies मैं आपको तैयार करके दिखाती हूँ। आप अगर चाहे तो किसी भी शेप में इसे तैयार कर सकते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि इसे आपको इसी शेप में तैयार करना है, लेकिन मैंने सिर्फ ये शेप इसे इसलिए दिया है क्योंकि हम यहाँ पर मॅंगो cookies बना रहे हैं, मॅंगो फ्लेवर हमने इसमें ऐड किया है। और ये बेक होने के बाद और भी ज़्यादा दिखने में खूबसूरत लगती है, इसका कलर भी। और बेक होने के बाद ये थोड़ी सी फूल जाती है ना, तो सेम ऐसे लगता है कि जैसे ये कोई भी देखकर कहेगा कि ये mango cookies है, क्योंकि हमने इसे शेप भी इसी तरह का दिया है। तो बस ये दूसरी cookies भी यहाँ पर बनकर तैयार है। अगर आप इसी तरह के और भी बिस्किट्स या cookies बनाकर घर में ट्राई करना चाहते हैं तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, क्योंकि इससे पहले भी हमने बहुत सारे जैसे गेहूं के आटे के cookies, ड्राई फ्रूट्स cookies या जैम cookies भी बनाकर मैंने तैयार करके रखे हैं। उसके वीडियोस आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा। तो चलिए इस तरह से मैं और भी जो बाकी के बचे हुए cookies है उसे तैयार कर लेती हूँ। और हाँ, बेक करने से पहले cookies को रखने के लिए मैंने इस तरह से एक प्ले, प्लेट तैयार करके रखी है। तो यहाँ पर मैंने एक ले ली है स्टील की प्लेट, ऊपर से लगा लिया है एल्युमिनियम फॉइल पेपर। अगर ये पेपर आपके पास नहीं है तो आप बटर पेपर भी इसके ऊपर लगा सकते हैं और बाद में इसके ऊपर cookies रख सकते हैं। तो चलिए बाकी की cookies तैयार कर लेते हैं। तो अगर आपको भी आम पसंद है, मैंगोज़ पसंद है, तो इस सीज़न में इस तरह के मैंगोज़ के बहुत सारे आप रेसिपीज़ तैयार कर सकते हैं, अपने घर वालों को खिला सकते हैं। हम लोग भी इसके आगे जो तीन चार वीडियोस हैं, वो हम लोग मॅंगो रेसिपीज़ इसमें बनाने जा रहे हैं, जैसे कि मॅंगो केक हुआ और भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं कि जो हम बाद में बाकी के वीडियोस में देखेंगे। तो इस तरह से आपको आम की cookies यहाँ पर तैयार करके रखनी है इस प्लेट में, जो कि हमने अभी तैयार करके रखी है एल्यूमिनियम फॉइल पेपर से। इसे यूज़ करने से हमारी जो स्टील की प्लेट होती है वो ख़राब नहीं होती, इसलिए हमने ये एल्यूमिनियम फॉइल पेपर इस प्लेट के ऊपर लगाया है। तो देख सकते हैं यहाँ पर हमारी mango cookies बनकर तैयार है। अब इसे बेक कर लेते हैं। तो mango cookies जब आप लोग प्लेट में रखते हैं तो दो cookies के बीच में थोड़ा सा आपको गैप रखना है, क्योंकि आप अगर बहुत ज़्यादा पास पास में इसे रखेंगे तो ये बेक होने के बाद फूल जाती है, तो यह आपस में चिपक भी सकती है। तो इस तरह से थोड़ा सा डिस्टेंस रखिए। तो इन cookies को हम लोग किसी ओवन में नहीं बल्कि यहाँ पर इस तरह के तवे के ऊपर बनाएंगे, बेक करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक पुराना तवा गैस के ऊपर गर्म होने के लिए 10 मिनट पहले ही लो फ्लेम पर रख दिया था। तवा अब अच्छी तरह से प्रीहीट हो चुका है। आप अगर चाहे तो इसे कुकर में, इडली कुकर में या कढ़ाई में भी बना सकते हैं। तो हमने यहाँ पर तवे के नीचे कुछ भी नहीं आपको रखना है, सीधे इसके ऊपर ये प्लेट रखनी है। तो आपको अब इस cookies के ऊपर इस तरह से एक ढक्कन रखना है। किसी भी तरह की बड़ी सी प्लेट आप इसके ऊपर रख सकते हैं। तो अब हम इसे बेक करेंगे 20 से 25 मिनट तक लो फ्लेम पर। तो यहाँ पर कंप्लीट 25 मिनट हो चुके हैं। मैंने एक बार इसे 20 मिनट के बाद खोल लिया था, लेकिन हमारी cookies थोड़ी सी बेक होना बाकी थी, इसलिए मैंने और 5 मिनट तक इसे बेक कर लिया है। तो पूरे 25 मिनट में हमारे यहाँ पर mango cookies बनकर तैयार है। मैं इसे एक बार आपको दिखाती हूँ कि नीचे से इस तरह से अगर आपको दिखने लगे तो आप समझ जाइएगा कि आपकी cookies यहाँ पर अच्छी तरह से पूरी तरह से बेक हुई है। तभी आपको गैस का फ्लेम बंद करना है। और हाँ, बेकिंग के टाइम पर थोड़ा सा पाँच सात मिनट कम या ज़्यादा आपको लग सकते हैं। मुझे इन cookies को बेक करने में लगे हैं पूरे 25 मिनट। और हाँ, आपको थोड़े-थोड़े समय पर इसे इस तरह से चेक भी करते रहना है, नहीं तो जो बीच में रखी हुई cookies है वो थोड़ी सी जल भी सकती है, क्योंकि बीच में फ्लेम ज़्यादा होता है। तो चलिए गैस का फ्लेम बंद कर दिया है, इसे पूरी तरह से ठंडा कर लेंगे। तो देख सकते हैं करीबन 20 से 25 मिनट के बाद हमारी cookies अच्छी तरह से ठंडी हो चुकी है और आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं साइज़ में कितनी ज़्यादा फूल चुकी है, एकदम खूबसूरत खूबसूरत लग रही है, जैसे कि आपके सामने किसी ने आम इस तरह से कट करके रखा है। देख सकते हैं यहाँ पर नीचे की साइड से भी बहुत ही अच्छी तरीके से हमारे cookies या बिस्किट्स बेक हुए हैं और साइज़ में भी ये डबल हो चुके हैं, एकदम फूल चुके हैं। तो ज़रूर ये recipe, ये मॅंगो सीज़न है तब तक ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको ये recipe कैसी लगी और अच्छी लगी है। हमेशा की तरह वीडियो मेरा पसंद आया है प्लीज़ इसे लाइक कमेंट शेयर एंड अभी तक आपने चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए। साथ में जो बेल आइकन या घंटी का बटन है उसे भी प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं जो आपके लिए रोज़ नए नए वीडियोस लेकर आती हूँ वो सबसे पहले नोटिफिकेशंस के ज़रिए आपके पास पहुँचे। Thanks for watching guys, take care.